हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका krishi kranti के इस यूट्यूब चैनल पे। इस वीडियो में हम बात करेंगे CUET PG में एग्रीकल्चर स्टूडेंट्स के लिए बीएचयू में अगर उनको अप्लाई करना है तो कौन सा सब्जेक्ट चूज़ करना पड़ेगा या फिर विश्व भारती के लिए उनको कौन सा डोमेन चूज़ करना पड़ेगा। यहाँ पे ऐसे स्टूडेंट्स जो पहली बार इस एग्जामिनेशन को दे रहे हैं, काफ़ी उनके मन में कन्फ्यूजन रहते हैं। तो एग्रीकल्चर स्टूडेंट्स के लिए स्पेशली हम देखने वाले हैं CUET PG 2023 में क्या-क्या आपके लिए खास है, कौन-कौन सी यूनिवर्सिटीज़ यहाँ पे ऐड हुई हैं आपके लिए। यहाँ पे हम सबसे पहले देख लेते हैं ऑनलाइन application form आप कब से भर सकते हैं। तो 20 मार्च से ऑनलाइन application form शुरू हो चुके हैं, वेबसाइट पे भी लाइव हो चुका है और 19 अप्रैल तक आप application form भर सकते हैं। form की फ़ीस देखिए तो जनरल कैंडिडेट्स के लिए एक हज़ार रुपये, ओबीसी के लिए आठ सौ रुपये और S C S T candidates के लिए 750 form की फ़ीस रखी गई है। अभी एग्जामिनेशन की डेट्स बताई नहीं गई है, दो शिफ्ट में आपका एग्जामिनेशन होने वाला है। एग्जामिनेशन का जो ड्यूरेशन है 120 मिनट्स का होता है। 100 क्वेश्चन आपके रहते हैं, 100 क्वेश्चन आपको करने होते हैं और एक क्वेश्चन 4 नंबर का और निगेटिव मार्किंग 1/4 आपकी रहती है। Official Website यहाँ पे हम देखें तो C U E T N T A dot nic dot in, जहाँ से आपको application form फिल करना है, यही आपकी Official Website है।
हम पेपर का कोड देख लेते हैं। तो एग्रीकल्चरल साइंस BHU Vishwabharati और ऑलमोस्ट सभी यूनिवर्सिटी में अप्लाई करने के लिए आपको S C Q P zero one ये कोड अपने form में सेलेक्ट करना पड़ेगा। ठीक है, इसको सेलेक्ट कर लिया तो फिर कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। नेक्स्ट इसके बाद हमारी दूसरी कौन सी कोड है, ये है हमारी कोड, मोस्टली जो प्राइवेट यूनिवर्सिटीज़ हैं 16 वाला कोड नंबर। ठीक है, then इसके बाद जो लाइफ साइंस के स्टूडेंट हैं, मतलब बायोलॉजी के, माइक्रोबायोलॉजी के, बायोकेमिस्ट्री के, ठीक है, ये एग्रीकल्चर वालों के लिए नहीं है, ये लाइफ साइंस जो प्लेन बीएससी करते हैं 3 साल वाले, उनके लिए हो जाता है। ठीक है, then इसके बाद जो अदर ब्रांचेस के स्टूडेंट हैं, जैसे फॉरेस्ट्री के लिए हो गया, तो अपना कोड देख लेंगे कि ये वाला कोड आपको अपने form में चूज़ करना है। ठीक है, इसी तरह से जैसे एक सॉइल वाटर कंजर्वेशन का पेपर होता है बीएचयू के लिए ही, तो अगर आपको उसके लिए भी अप्लाई करना है तो ये 26 वाला कोड आप यूज़ करेंगे। ओके, then इसके बाद जैसे आपको अगर एनिमल साइंस में भी अप्लाई करना है तो इसके लिए सेपरेट कोड है, तो आप कोड नंबर 30 यूज़ करेंगे। ऐसा करके आप यहाँ पे अप्लाई कर सकते हैं। नेक्स्ट इसके बाद जैसे आपको एग्री बिजनेस मैनेजमेंट में करना है तो उसके लिए पेपर का कोड C O Q P zero one दिया गया है। इसी तरह से बीएचयू में आप देख लें कि एग्री बिजनेस मैनेजमेंट जो उनका है या फिर एम ए ए बी एम है, उसमें कौन सा कोड ज़रूरी है, तो यहाँ पे आप डायरेक्टली Search कर लेंगे एम ए बी एम। जब आप M A B M search करेंगे बीएचयू के लिए तो आपको कौन सा कोड मिलेगा, C O Q P zero one, मतलब जो हमने कोड देखा था ऊपर वही कोड आपको सेलेक्ट करना है, तो आप एलिजिबल हो जाएंगे masters of agri business management Banaras Hindu university के अंदर। नेक्स्ट हम बात कर लेते हैं B H U M S C A G में कौन-कौन से कोर्सेज में आप एडमिशन ले पाएंगे इस कोड को सिलेक्ट करने के बाद। तो MSc agriculture में सभी एलाइड ब्रांचेज में आप एडमिशन ले पाएंगे। Agronomy, soil science, plant breeding, entomology, pathology, horticulture चाहे फ्रूट साइंस हो या फिर वेजिटेबल साइंस हो, फिजियोलॉजी हो गया, फ्लोरिकल्चर एंड लैंडस्केपिंग हो गया, एक्सटेंशन एजुकेशन हो गया, इकोनॉमिक्स हो गया, सभी में आप एडमिशन ले पाएंगे। उसके लिए आपको केवल एक ही पेपर देना होगा। यहाँ पे जो आपके 75 क्वेश्चन हैं, ये 75 क्वेश्चन आपके एग्रीकल्चर सब्जेक्ट से यानी पूरा जनरल एग्रीकल्चर सब्जेक्ट से पूछे जाएंगे, ठीक है। फिर इसमें जो आपके नंबर आएंगे तो उसकी काउंसलिंग के बेसिस पे बी एच यू काउंसलिंग खुद करवाता है, तो उस काउंसलिंग के बेसिस पे आप सब्जेक्ट चूज़ करके एडमिशन ले पाओगे। यहाँ पे पैटर्न हमने देखा 75 क्वेश्चन, जो 75 क्वेश्चन है हमारे सब्जेक्ट के क्वेश्चन रहेंगे, बाकी जो 25 क्वेश्चन रहेंगे वो जनरल क्वेश्चन जिसमें आपका रीजनिंग मैथ्स रहेगा। रीजनिंग और मैथ्स जो 25 क्वेश्चन है उसमें आप चाहें तो हिंदी में उसको अटेम्प्ट करें या फिर इंग्लिश में अटेम्प्ट करें, वहाँ पे आपके पास सब्जेक्ट की चॉइस रहती है। लेकिन यहाँ पे जो सब्जेक्ट स्पेसिफिक जो 75 क्वेश्चन एग्रीकल्चर के रहते हैं वो केवल इंग्लिश मीडियम में ही आपको मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ पे भी आपको डाउट में नहीं रहना है। एलिजिबिलिटी बहुत सिंपल है, 4 साल की BSc AG आपके पास होनी चाहिए या फिर बीएससी हॉर्टिकल्चर BHU के लिए। और ICAR का एक्रेडिटेशन यहाँ पे ऐसा अनिवार्य नहीं बताया गया है। बताया गया है कि आपका जो syllabus है वो क्रेडिट बेस्ड सिस्टम होना चाहिए। जैसे आपने BSc AG में पढ़ा होगा 1 + 1 क्रेडिट, 2 + 1 क्रेडिट, ऐसा करके जो syllabus ICAR की गाइडलाइंस में है अगर आप वो पढ़ रहे हैं तो आप इसमें एलिजिबल हैं। ICAR accreditation की यहाँ ज़रूरत नहीं है, ठीक है। एडमिशन आपको मिलेगा। कोई भी कितना भी भ्रमित करने की कोशिश करे आपको नहीं मानना है, आपको डायरेक्टली ये एलिजिबिलिटी वाला सेक्शन उसको दिखा देना है कि ऐसा एलिजिबिलिटी हमने पढ़ा है और यही हम मानेंगे, ठीक है। OGPA रिक्वायरमेंट की बात करें तो 6 OGPA चाहिए जनरल कैंडिडेट्स के लिए। इसके अलावा जो भी कैटेगरी वाले स्टूडेंट्स हैं उनके लिए 5.5 CGPA होनी चाहिए। और यहाँ पे एक चीज़ और बताया गया कि थर्ड डिवीज़न आपका कभी नहीं होना चाहिए OGPA, उससे आपका ऊपर होना चाहिए। नेक्स्ट हम बात करें विश्व भारती यूनिवर्सिटी के लिए, तो यहाँ पे भी उसकी एलिजिबिलिटी सेम है, जो पेपर का कोड आपको अटेम्प्ट करना है वो भी सेम है, SCQP01, यही कोड आपको अटेम्प्ट करना है। इसी कोड से आपको विश्व भारती में भी एडमिशन मिलेगा। जितनी भी एलिजिबिलिटी है वो भी सेम है कि 60% नंबर आपकी OGPA होनी चाहिए 4 साल की BSc AG में, और OBC में 54% नंबर होना चाहिए, ठीक है, OBC या फिर SC ST में, इतना यहाँ पे बताया गया है।
और सभी जैसे एग्रीकल्चरल एक्सटेंशन हो गया या फिर जेनेटिक्स एंड प्लांट ब्रीडिंग हो गया, एंटोमोलॉजी हो गया, पैथोलॉजी हो गया, तो सभी के लिए आपका जो पेपर पैटर्न है वो सेम है, ठीक है। अब यहाँ पे अलग-अलग लिख दिया गया है, लेकिन जब तक ये पेपर कोड आपका सेम रहेगा तब तक आपको सेम ही क्वेश्चन पेपर मिलेगा। अगर पेपर कोड इसमें चेंज होता है तो ही आपका दूसरा पेपर कंडक्ट किया जाएगा। यहाँ पे भी जो 75 क्वेश्चन है वो आपके एग्रीकल्चर के रहेंगे, 25 क्वेश्चन आपके रहेंगे रीजनिंग और मैथ से, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ पे हम देख लेते हैं S C Q P zero one में कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ पे हमारी एग्रीकल्चरल साइंसेस अवेलेबल हैं। तो सबसे पहले यहाँ पे A K S university, Banaras Hindu university, Barkatullah university, career point university Kota, G D Goenka university, Geeta university Panipat Haryana, फिर G L A university, graphic era hill university Dehradun campus, फिर Himalayan university, I I M T university Meerut, Universities university Bareilly, then इसके बाद I T M university Gwalior, Jagannath university Bahadurgarh, then इसके बाद Jagannath university Jaipur, Mangalyanatam university Jabalpur, Mewar university, Nirvan university Jaipur, Rajiv Gandhi university Arunachal Pradesh, R N B global university Bikaner, Sangam university Bhilwara, Sanskriti university, then उसके बाद Shobhit institute of engineering and technology, Shoolini university of biotechnology and management science, Shri Kaushal Das university Hanumangarh, Sikkim professional university, university of engineering and technology Roorkee, Vikram university Ujjain, Vishwabharati university और विवेकानंद ग्लोबल यूनिवर्सिटी जयपुर। तो यहाँ पे एग्रीकल्चर के कोर्सेज भी अवेलेबल हैं, इसीलिए आपका इस, इस यहाँ पे इन सभी यूनिवर्सिटी में एग्रीकल्चर के कोर्सेज अवेलेबल हैं, इसलिए आपका एग्रीकल्चरल साइंस वाला पेपर कोड इसमें यूज़ हो रहा है, ठीक है। तो ये एक पेपर कोड देके, तो ये वाला पेपर देके आप इन सभी यूनिवर्सिटीज़ में एडमिशन ले सकते हैं। नेक्स्ट हम देख लेते हैं हमारा जो सेकंड पेपर कोड मैंने आपको बताया था S C Q P sixteen, इनमें कौन कौन सी यूनिवर्सिटीज़ में आप एडमिशन ले सकते हैं। तो ए के एस यूनिवर्सिटी हो गई, एपेक्स यूनिवर्सिटी हो गई, अरुणाचल यूनिवर्सिटीज़ ऑफ स्टडीज़ हो गई, बाबा साहब भीमराव अंबेडकर यूनिवर्सिटी हो गई, central university of Tamil Nadu, Galgotias university UP में, फिर G G S I P university, graphic era hill university Bhimtal campus में, then graphic era hill university Dehradun campus में, फिर हेमवती नंदन बहुगुणा गढ़वाल यूनिवर्सिटी श्रीनगर में, फिर आई I am T Meerut में, फिर Mangalyanatam Jabalpur, Mewar university, Mizoram university, north eastern hill university और Ramakrishna mission Vivekananda education research institute Kolkata में। इन सभी यूनिवर्सिटीज़ में आप ले पाएंगे S C Q P sixteen के द्वारा, ठीक है। फिर एक रांची कैंपस में भी सेम यूनिवर्सिटी है, R N B global university Bikaner में, संस्कृति यूनिवर्सिटी भी है, Sikkim professional university, Sikkim university, Suresh Gyan Vihar university Jaipur और त्रिपुरा यूनिवर्सिटी। तो यहाँ पे सेकंड पेपर कोड आपका S C Q P sixteen लग जाएगा। तो इन दोनों ही कोड से लगभग लगभग यहाँ पे तीस से ज़्यादा यूनिवर्सिटीज़ हैं जहाँ पे आप एडमिशन ले सकते हैं, ठीक है।
यहाँ पे केवल दो यूनिवर्सिटीज़ BHU और विश्व भारती हैं जहाँ पे आप आँख बंद करके एडमिशन ले सकते हैं। इसके अलावा जितनी भी यूनिवर्सिटीज़ हैं प्राइवेट की हैं जिसमें ICAR का एक्रेडिटेशन नहीं है, वहाँ पे एडमिशन लेने से पहले उनका फीडबैक, उनकी फ़ीस और कैसे वो डिग्री प्रोवाइड कर रहे हैं उन सभी को चेक करें। केवल आंख बंद करके एडमिशन नहीं ले लेना है कि CUET से एडमिशन हो रहा है तो हम एडमिशन ले लेंगे। आपको सारी फैसिलिटीज़ चेक करनी है क्योंकि रिस्पॉन्सिबल आप इसके खुद होंगे। दोस्तों इस वीडियो में इतना ही। आशा करता हूँ वीडियो आपको पसंद आया होगा। पसंद आया तो इस वीडियो को लाइक कर देना और अपने सभी दोस्तों के साथ जो MSc Ag के लिए एप्लीकेशन फॉर्म फिल करना चाहते हैं उन सभी तक भी ये वीडियो शेयर कर देना। चैनल पे नए हैं तो सब्सक्राइब करके बेल आइकन ज़रूर प्रेस कर लेना, आपसे मिस ना हो। इसके लिए बेल आइकन प्रेस करके Telegram Channel और व्हाट्सएप पे भी ज्वाइन हो जाएं, जिससे काउंसलिंग तक की आपको एडमिशन तक की सभी इन्फॉर्मेशन स्टेप बाय स्टेप मिलती रहे। दोस्तों मिलता हूँ आपको किसी नए वीडियो में नए अपडेट के साथ। तब तक स्वस्थ रहें, मस्त रहें, देखते रहें krishi kranti यूट्यूब चैनल सचित आनंद के साथ। बहुत बहुत धन्यवाद।